यूपी के पीली भीत में उस बक्त हड़कम मच गया जब थाना बिलचंडा इलाके के गाउं कुट रहिया में 15 वैश्ची यूप्ती का शब कबर से गायब हो गया दरसल 15 वैश्ची अंजली को पीजया की बिमारी थी जिसके चलते यूप्ती की 6 दिसंबर को मौत हो गई थी जिसके बाद यूप्ती को गाउं में बने शम्शान घाट पर ही यूप्ती को दफना दिया गया था हाला कि आज जैसे ही गड़े की मिट्टी हटी हुई देखी तभी यूप्ती के परिजनों ने पुलिस को सूच ना दी जिसके बाद मौके पर इसको एट टीम सी हो सहित पुलिस मौके पर पहुँच गई फिलार पुलिस ने चान बिन की बात कहिए आपको बता दे कि इसी गउँ में पहले भी एक यूप्ती का शब गायब हो चुका है उस वक्त भी पुलिस ने कोई ध्यान नहीं दिया शायद यही वज़ाए कि पुलिस की कारेशेली पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं वाइस यू विसलपूर ने बताया कि गाउं को ट्रेया की उप्ती की पीलिया की विमारी की वज़ा से मौत हो गई थी जिसके बाद उसे 6 दिसंबर को गाउं में बने शम्शान घाट पर दफनाया गाया था क्या नाम है अपका पिता जी का नाम कहां करेने वाले अच्छा क्या हुआ आपकी लड़की के साथ एक लड़की वहारे एक मेहना से स्कीजिया क्षिकाइग बनी की कंद्रा जिन में जाधा बनी इसकी सूजन उजन आए गई गई उजन उजन दवाय वाईल आए दवाय सू अज़की लड़की के लड़की गलास गाई बनी क्या मामला है यह अंजली पुत्री राकेस लगवागूमबर पंद्रव बरस है इनका बटाया जा रहा है कि पीलिया के लारा कारण इंके मिर्थी हो गई थी इनको छे तारिक में साम को दफनाया गया था आज तो बड़की जोनी की सोतिना पर पोलिस आई है अभी गटना इसकल का निक्षण करके आसपास के जगों पर दिखाया जा रहा है और इंचिक टीम जो है वो भी लगी हुई है हमारी सब्लांच की मदद दी जा रहे है जल्दी इसका खुलासक किया जाएगा और जो भी इसमें तैरीर दें की लो सुब एता इद कर दो